तो दोस्तों पिछला वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था सेट वन और फाइनली मैं आज आपके सामने लेकर आया हूं सेट टू, जो top of the most important question है। और ये तो आप लोग ऐसे वन एग्जाम हो रही है, नहीं ये तो आप लोगों का हाफ ईयरली एग्जाम हो रहा है। अगर आप चाहते हैं इस तरह हमें फाइनल एग्जाम में बेटर तरीके से तैयारी करना है तो मेरे दोस्तों अभी आप लोगों को कुछ नहीं करना है, जल्दी से जाना है प्ले स्टोर में सर्च करना है Missile Classes, तो आप जल्दी से देखिएगा यहाँ पे आर्ट्स का फाउंडेशन कोर्स मिलेगी, इस कोर्स को जल्दी से ज्वाइन कर लीजिएगा। और सुबह याद रखिएगा आप लोगों को ऑनलाइन क्लासेस चल रही है, ओनली फॉर दो सौ निन्यानवे रुपया फीस है और आपको कोई भी कोचिंग कोई भी ट्यूशन करने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप jac board से रिलेटेड है तो मेरे दोस्तों इस कोर्स को ज्वाइन कीजिए और ऑनलाइन क्लास के माध्यम से फाइनल एग्जाम के अकॉर्डिंग सेलेक्टेड क्वेश्चन को प्राप्त करने की कोशिश करें। तो चलिए मेरे स्टूडेंट, आप लोगों को एस वन का पहला जो हमारे पास क्वेश्चन आते हैं top of the most important, Mongol का प्रिय पशु क्या था? इससे पहले मैंने सेट वन बताया, जो भी नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर आप इजीली से देख सकते हैं। तो मंगोलों का प्रिय पशु क्या था भाई? तो बताएंगे मंगोलों का प्रिय पशु का नाम था क्या? हॉर्स, यानी घोड़ा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे आते हैं सर, ओगोदई किसका पुत्र था? ये क्वेश्चन अभी मैं दोस्तों पिछले साल, पिछले साल के अगर मैं बात करूं, पिछले पांच साल से कंटिन्यू आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। ओगोदई किसका पुत्र है? चंगेज खां। चंगेज खां का वास्तविक नाम मेरे दोस्तों चंगेज खां है, उसका पहला नाम क्या था? तेमुजिन। क्या? तेमुजिन। हम आशा करो रे हमर दादा हमर दीदी तो नहीं हमर बतवा बुझल पा रही। क्वेश्चन नंबर थ्री में आता है सर खन, खनाब दोष हुन, जो हमारे खनाब दोष है भाई, खनाब दोष हुन जाति से निकली हुई जातियां थी भाई, वो कौन सा? तो बताएंगे मेरे दोस्तों तुर्क। क्या हो जाएगी? तुर्की। ऑप्शन नंबर हमारा बीस का राइट आंसर हो जाएगी। और इतिहास के बाद कौन सा सब्जेक्ट के बारे में देखना चाहते हैं यह भी आप लोग जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करना ना भूलिएगा। निम्नलिखित में से खानाबदोश जाति कौन सी थी? आपको बताना है यहाँ पे खानाबदोश जाति इनमें से कौन सी थी, तो बताएंगे इनमें से सभी। हुन जाति भी थी भाई, शक जाति भी थी, मंगोल भी था, यानी बोल सकते हैं सर ऑप्शन नंबर हमारा डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आते सर अगला क्वेश्चन, चंगेज खां मंगोलों के किस कबीले से संबंधित थे? जो चंगेज खां थे भाई वह मंगोलों के किस कबीले से संबंधित है? क्यात। क्या मेरे भाई? क्यात इसका राइट आंसर हो जाएगी। और क्वेश्चन देखिए और क्वेश्चन का लेवल चेक कीजिए और प्ले स्टोर से Missile Classes के ऐप को जरूर डाउनलोड कीजिएगा। अगर आप चाहते हैं सर हमें बेटर तरीके से तैयारी करना है तो आर्ट्स के फाउंडेशन कोर्स को किसी भी हाल में आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। सुबह को मेरे दोस्तों साढ़े सात बजे क्लास होती है। अगर आप साढ़े सात बजे क्लास को अटेंड नहीं कर पाए तो वह क्लास आपके मोबाइल पे रिकॉर्डेड रहेगी, आप कभी भी कितनों बार देख सकते हैं, ये फैसिलिटी है। क्लास खत्म होने के बाद ही जस्ट आप लोगों को नोट्स भी प्रोवाइड किया जाता है, वो भी आप लोगों को सिलेक्टेड क्वेश्चन के अकॉर्डिंग फाइनल एग्जाम का। चीन में युआ, युआन राजवंश का अंत कब हुआ था? तो बताएंगे सर तेरह सौ अड़सठ में। कब मेरे भाई? तेरह सौ अड़सठ में। बाकी जो भी अभी तक मेरे दोस्तों आ, हमारे प्ले स्टोर से डाउनलोड नहीं किए तो डाउनलोड जरूर कीजिएगा। मंगोल सेना की सबसे बड़ी इकाई में कितने सैनिक शामिल थे? तो लगभग मेरे दोस्तों याद रखिएगा दस हजार सैनिक शामिल थे। कितना भाई? दस हजार सैनिक शामिल थे। बोल सकते हैं सर ऑप्शन नंबर सी हमारा सही उत्तर हो जाएगा।
आते सर अगला क्वेश्चन, मंगोलों का प्रिय पेय कुमिस एक प्रकार की शराब है, किस पशु के दूध से बनती थी? देखिए मेरे दोस्तों, ये जो हमारी शराब है ना, शराब मंगोलों के प्रिय पेय था जिसका नाम थे मेरे दोस्तों क्या? कुमिस। ये किस जानवर के दूध से बनाया जाता था? तो बताएंगे सर घोड़ी के दूध से बनाया जाता था कुमिस। और एक तरह का शराब था भाई, शराब मतलब नशा टाइप का एक शराब होती थी, ठीक है। चलिए सर क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे आगाज करते हैं सर। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि चीन में युआन राजवंश का अंत कब हुआ? तो बताएंगे सर तेरह सौ अड़सठ में। कब मेरे भाई? ये क्वेश्चन रिपीटेड है, एक क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा, ठीक ना। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए मेरे दोस्तों, जीवन है, जीने की कोशिश कीजिए स्वतंत्र रूप से। कब? जब आपके पास ताकत होगी। कब ताकत होगी? जब आपके पास नॉलेज होगा। इसलिए नॉलेज के पीछे आप भागिए, पैसा वगैरह ऑटोमेटिक दौड़ कर आएगी भाई, ठीक है। चंगेज खां का मंगोलों का शासक कब बना? चंगेज खां मंगोलों का शासक कब बना? और ये क्वेश्चन 2025 के एग्जाम पे हर हाल में आपके एग्जाम पे पूछे जाएंगे। तो बोल सकते हैं सर दो हजार, sorry I am really sorry, बारह सौ छह में। कब मेरे भाई? बारह सौ छह में हमारे चंगेज खां मंगोलों का शासक बनते हैं, ऑप्शन नंबर डी। और इसके बाद कौन सा सब्जेक्ट के बारे में देखना चाहते हैं ये भी जल्दी से कमेंट कीजिएगा, ठीक है ना। आते हैं सर अगला जो हमारा क्वेश्चन है, क्वेश्चन में जो हमारा नेक्स्ट पूछा गया है कि बारह सौ छह में चंगेज खान ने मंगोल लोगों को किस रूप में सख्त किया है? तो बताएंगे सर अनुशासित सैन्य शक्ति। क्या हो जाएगी मेरे भाई? अनुशासित सैन्य शक्ति। ऑप्शन नंबर हमारा बी इसका राइट आंसर हो जाएगी। मंगोलों के राजनीतिक एवं सांस्कृतिक गुरु कौन थे? तो बताएंगे सर, ये भी क्वेश्चन आपके फाइनल एग्जाम 2025 में आपको देखने को मिलेगा। ये क्वेश्चन याद रखिएगा मेरे दोस्तों। मंगोलों जो थे, मंगोल लोग हमारे, तो मंगोल के राजनीतिक एवं सांस्कृतिक गुरु था उई गुरु। क्या मेरे भाई? उई गुरु, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगी सर? ऑप्शन नंबर हमारा बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और आशा कर रही हो दादा हमर दीदी तोहनी हमर बतवा बुझल पारा ही, ठीक ना। आ तोहनी के ऐसे हम तैयारी कराबो क्लास ट्वेल्व में, ठीक ना। क्लास ट्वेल्व में अगर तोहनी चाह ही कि सर हम अच्छा नम, अच्छा खासा नंबर अनबे, तो तोहनी हमर दादा हमर दीदी तोहनी हमनी के ऑनलाइन क्लास में कम से कम पैसा देकर पूरे साल भर की तैयारी बहुत अच्छी तरह से कर सकते हैं, ठीक है। चीनी लोग किस याया जाति को युंग नु कहते थे? तो बताएंगे सर हुन जाति, तो हुन जाति को यायावर जाति के नाम से हम लोग जानते थे। युंग, युंग याद रखिएगा, युंग नु जाति। ऑप्शन नंबर हमारा सी इसका राइट आंसर हो जाएगी। यायावर का अर्थ क्या है भाई? याद रखिएगा, ये भी क्वेश्चन आपके 2025 के एग्जाम में 100% छपेगी। यायावर का अर्थ क्या होती है? तो यायावर होता है मेरे दोस्तों एक प्रकार का घुमक्कड़। क्या होती है मेरे भाई? घुमक्कड़। ऑप्शन नंबर हमारा क्या हो जाएगी? ऑप्शन नंबर हमारा ए हमारा सही उत्तर हो जाएगा।
आते सर अगला क्वेश्चन पे अगर हम लोग दौड़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पे, चंगेज खां की मृत्यु कब हुई? देखिए मेरे दोस्तों, वह मंगोलों का शासक बनते हैं 1206 ईस्वी में। चंगेज खां का वास्तविक नाम जो होती है तेमुजिन होती है, ठीक है भाई। तो आपसे यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है कि इसकी मृत्यु कब होती है। ठीक मेरे दोस्तों, इसके 21 साल के बाद इसकी मृत्यु हो जाती है, यानी 1227 में, ठीक है। याद रखिए 21 साल के बाद इसकी मृत्यु हो जाती है जब वो गद्दी पर बैठते हैं। तो ऑप्शन नंबर हमारा क्या हो जाएगी, डी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। आते हैं सर अगला क्वेश्चन पे आते हैं, चंगेज खां का जन्म कब हुआ था? देखिए 1227 ईस्वी में उसकी मृत्यु होती है, 1206 में वो गद्दी पर बैठते हैं, तो इसकी जन्म कब होती है? तो ग्यारह सौ बासठ ईस्वी में इसकी जन्म होती है। याद रखिए मेरे भाई कितने साल, तो अगर आपसे पूछा जाएगा कि कितने साल तक ये लगभग अपने जीवन यापन में गुजारे हैं, तो लगभग पैंसठ साल तक वो अपनी जिंदगी पे यहाँ इस दुनिया पे गुजारे हैं। कई बार ऐसा भी क्वेश्चन आते है कि कितने साल वो जिंदा रहे, तो बताएंगे मेरे भाई पैंसठ साल तक, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर हमारा क्या हो जाएगी सर, ग्यारह सौ बासठ, ऑप्शन नंबर हमारा ये हमारा सही उत्तर हो जाएगा। आते हैं सर अगला क्वेश्चन, ठीक है। और इसके बाद कौन सा सब्जेक्ट देखना चाहते हैं जरूर कमेंट कीजिएगा। मंगोलो कहाँ स्थित है भाई, मंगोलिया कहाँ स्थित है? अगर मैं देखूं एक तरह का मंगोलिया के बारे में मेरे शेर शेरनियों, तो मंगोलिया स्थित है एशिया में। कहाँ पे? मंगोलिया स्थित है एशिया में। ऑप्शन नंबर हमारा कहाँ, बी। क्या मेरे भाई, ऑप्शन नंबर बी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। मंगोल साम्राज्य के संस्थापक कौन थे? ठीक है, मंगोल साम्राज्य के संस्थापक कौन थे भाई, जिन्होंने 1206 में गद्दी पर बैठा और 1227 में इसकी मृत्यु हो जाती है भाई, ठीक है ना। ग्यारह सौ बासठ में इसकी जन्म होती है, जिनका नाम था क्या, चंगेज खां। क्या नाम था? Genghis Khan. Option number B हमारा सही उत्तर हो जाएगी। और याद रखिएगा मेरे शेर शेरनियों, प्ले स्टोर से Missile Classes के ऐप को जरूर डाउनलोड कीजिए और फाइनल एग्जाम को तैयारी चाहते हैं बेटर तरीके से सेलेक्टेड क्वेश्चन के साथ ऑल सब्जेक्ट का आर्ट्स का, तो आर्ट्स के फाउंडेशन कोर्स को, आर्ट्स के स्पेशल कोर्स को जरूर ज्वाइन कीजिएगा, जिसका फी ओनली फॉर दो सौ निन्यानवे रुपया है, जहां पे मेरे दोस्तों तबड़तोड़ तरीके से फाइनल एग्जाम के अकॉर्डिंग आप लोगों को तैयारी कराई जा रही है, ठीक है ना। बाबर द्वारा भारत में मुगल साम्राज्य की नींव कब रखी गई? तो बाबर रखा था 1526 में। याद रखिएगा 1526 में ही पानी, याद रखिए मेरे दोस्तों, पानीपत का प्रथम युद्ध होता है। क्या होता है मेरे भाई? पानीपत का प्रथम युद्ध होता है 1226 में। पंद्रह सौ, सॉरी, पंद्रह सौ छब्बीस में, पंद्रह सौ छप्पन को होता है मेरे दोस्तों पानीपत का दूसरा युद्ध। ये सब याद रखिएगा, हंस मत, ठीक है ना, बहुत हंसते हो आप, हाँ आपको मैं बोल रहा हूं हंसो मत, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन पे आते हैं 21, चंगेज खां की मृत्यु के समय उसकी आयु कितनी थी? देखिए मेरे भाई अभी क्वेश्चन पूछा गया भाई, ठीक है, अच्छा इसके जन्म होती है कितना भाई? ग्यारह सौ बासठ में। यहाँ पे कितना साल बचा भाई? अड़तीस साल। कितना साल? अड़तीस साल बचा। और दो सत्ताईस में मरते हैं मेरे भाई। तो इसको जोड़ेंगे तो आठ सत्ते पंद्रह का पाँच, तीन तीन छह, पैंसठ साल होगा भाई। लिखे यहाँ पे पैंसठ कोई भी ऑप्शन नहीं दिया हुआ है। एक्चुअली पैंसठ साल हुआ अपने जीवन पे गुजार, एक ऑप्शन नंबर ई भी होना चाहिए था। ठीक है, चलिए सर क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे दौड़ते हैं सर। अगला जो हमारा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस शासक ने धर्म परिवर्तन कर इस्लाम ग्रहण किया? और अभी आप लोगों को कुछ दिन पहले वीकली टेस्ट हुआ था, और एक बार मैच कीजिएगा, क्या वीकली टेस्ट में ये क्वेश्चन पूछा गया था या नहीं, एक बार मैच करके देखिएगा। हो सके मैं झूठ बोल रहा हूँ, यही, यही भी, ये भी हो सकता है भाई, कुछ भी हो सकती है, दुनिया है, ठीक है ना। तो एक बार चेक कीजिएगा जरूर। तो याद रखिएगा मेरे दोस्तों, गजन खां थे जिन्होंने मेरे दोस्तों क्या किए थे, धर्म परिवर्तन कर इस्लाम धर्म को ग्रहण किए थे। आते हैं सर अगला क्वेश्चन पे कि यायावर शब्द का अर्थ क्या है। यायावर शब्द का अर्थ होती है घुमक्कड़। क्या होता है भाई? याद रखिएगा, यायावर शब्द का अर्थ होती है घुमक्कड़। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे आते हैं सर, मंगोलों के स्टेपी क्षेत्र के दक्षिण भाग में कौन सा मरुस्थल है? कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा गया, देखिए मेरे भाई 27 नंबर कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा गया है कि मंगोल के स्टेपीज, एक स्टेपीज जो होते हैं मेरे भाई, एक प्रकार का घास का मैदान होता है। क्या होता है? एक प्रकार का घास का मैदान होती है। तो आपसे पूछा गया कि इसके दक्षिणी भाग को कौन से मरुस्थल के नाम से हम लोग जानते हैं, तो बताएंगे सर गोबी के नाम से जानते हैं। किसके नाम से मेरे? गोबी के नाम से जानते हैं, ठीक है ना। और कहना अपने माँ से कि माँ तेरे पसीने की हर एक बूंद को मैं मोती सा चमकाऊंगा, तो सपने बड़े देखना मैं पूरा करके दिखलाऊंगा। मेहनत कीजिए मेरे दोस्त, जिसके खातिर आपके माँ बाप उम्मीद लगाए हुए बैठे हुए हैं कि हमारे बेटा हमारे बेटी कितना अच्छे मार्क्स लाएंगे, उस दिन हमारे गांव पे हमारा सर सबसे ऊंचा होगा। तो आप चाहते हैं इस तरह से, तो जल्दी से मेहनत करने का समय आ चुकी है, मेहनत करने पे लग जाइए भाई, ठीक ना, क्योंकि ये समय अगर गुजर जाए फिर लौट कर आने वाला आपके जीवन पे नहीं है। चंगेज खां की माता का नाम क्या था? याद रखेगा ओलून इके, ऑप्शन नंबर ए हमारा सही उत्तर हो जाएगा। आते हैं सर अगला क्वेश्चन पे, मंगोलों का यायावरीकरण मध्य एशिया के किस क्षेत्र में हुआ था? तो बताइए 33 का जो आंसर है मेरे भाई, बताइए 33 का आंसर क्या होगी? तो बताएंगे सर, याद रखिएगा स्टेपीज। क्या हो जाएगी मेरे भाई? स्टेपीज, लानोस, पंपास, स्टेपीज, यानोस, एक प्रकार का घास का मैदान है। क्या है भाई? एक प्रकार के घास का मैदान है, ठीक है। चंगेज खां का जन्म कब हुआ था? मैं अभी जस्ट बताया मेरे दोस्तों ग्यारह सौ बासठ में, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे आते हैं सर, स्टेपीज प्रदेश के मंगोलों को सर्वप्रथम किसने संगठित किया था? तो उसको क्या था मेरे भाई? चंगेज खान ने। किसने किया था? चंगेज खान ने, ठीक है ना। चलिए आते हैं सर अगला क्वेश्चन पे, और फाइनल एग्जाम के अकॉर्डिंग आप लोगों को सिलेक्टेड क्वेश्चन प्रोवाइड किया जाएगा, टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। बस एक टेंशन है आप लोगों का ये कि जब मैं आप लोगों के लिए इतना मेहनत कर रहा हूं तो आप भी मेहनत करना शुरू कर दीजिए और ज्यादा से ज्यादा अपने फ्रेंड को जरूर शेयर कीजिएगा, ठीक है ना। तो बताइए सर अगला जो हमारे क्वेश्चन है, क्वेश्चन का लेवल देखिए भाई, अपने किस पुत्र ने अपने किस पुत्र के बारे में चंगेज खान ने यह संकेत दिया था कि वह उसका उत्तराधिकारी होगा? मतलब चंगेज खान खुलेआम अनाउंसमेंट कर दिया कि मेरे मृत्यु के बाद मेरे गद्दी पर बैठेगा कौन? ओगदई, हमारा पुत्र। ठीक है, चलिए सर आते हैं अगला क्वेश्चन पे कि चंगेज खां की विधि संहिता क्या कहलाती थी? यास। क्या कहलाती भाई? यास कहलाती थी। क्या कहलाती मेरे दोस्तों? यास कहलाती है। ठीक है, तो ये तो मैं आप लोगों का अभी सेट टू बता रहा हूं। क्या भाई? सेट टू। अगर आप लोग चाहते हैं सर एग्जाम से पहले पहले सेट थ्री भी जल्दी से हम लोग को प्रोवाइड कर दीजिए, या तो आप हिस्ट्री के अलावा जो पॉलिटिकल, इकोनॉमिक्स, जियोग्राफी जो भी सब्जेक्ट है उन सब सब्जेक्ट का बेटर तरीके से चाहते हैं सर हम लोग को जल्दी से तैयारी करवा दीजिए, तो लेट ना करें, जाएं जल्दी से, कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, कमेंट कीजिएगा और प्ले स्टोर से Missile Classes के आपको जरूर डाउनलोड कीजिएगा। मुलाकात करते मेरे दोस्तों सेट थ्री के साथ, तब तक लोग स्वस्थ रहे, मस्त रहे, पढ़ाई में व्यस्त रहे।